कुछ फैक्ट्स दे देता हूं। चलिए, देश के अंदर इन इन राज्यों में जो मैं गिनाने वाला हूं, मंदिरों पर सरकारी नियंत्रण के लिए बाकायदा कानून बना हुआ है। तमिलनाडु में बहुत चर्चा होती है, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना तो साउथ तो पूरा ही हो गया, केरल भी उसमें है, महाराष्ट्र, उड़ीसा, हिमाचल प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान। मंदिर रेगुलेट करने के लिए कानून बने हुए हैं। आ, अगर आप कितनी कितनी संपत्ति या धन है उनके पास, धन जैसे उन्होंने बताया तो हजारों करोड़ रुपया मंदिरों में दान होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल तमिलनाडु में मठ मंदिरों के पास चार लाख अठहत्तर हजार एकड़ जमीन है, लेकिन वो जमीन का यूज जैसा आपने कहा वो नहीं हो पा रहा है। बिहार के अंदर मंदिर मठों के पास बाईस हजार सात सौ सतहत्तर एकड़ जमीन है। कौन कौन से बड़े मंदिर जो आप सुनते होंगे जहां सबकी आस्था श्रद्धा है, सब जाते हैं करोड़ों लोग, तिरुपति मंदिर, वैष्णो देवी मंदिर, ये हमारे यहाँ के सबसे पवित्र पवित्र और पवित्र प्रसिद्ध स्थल है।
प्रसिद्ध मंदिर।
महाकाल मंदिर, काशी विश्वनाथ मंदिर, मुंबई का सिद्धि विनायक मंदिर, पुरी का जगन्नाथ मंदिर, ये सारे मंदिर इस का इन मंदिरों का नियंत्रण सरकार करती है। अच्छा, मुझे सर बड़ी खुशी भी है कि हम एक बात कर रहे हैं, मैं बड़े दिनों से चाह रहा था कि इस टॉपिक पर हम लोग बात करें। है क्या मतलब विष, ये विषय क्यों आज तक बना हुआ है, सरकार क्यों रेगुलेट करना चाहती है मंदिरों को?
आज़ादी के बाद, अंग्रेज़ों के समय से है, आज़ादी के बाद भी वो सोच कायम रही। आपको सुनकर हंसी आएगी कि उसका आधार क्या था। कहा यह गया कि हिंदू अपने मठ मंदिरों का प्रबंधन नहीं कर सकते, इसलिए सरकार की जरूरत।
नहीं कर सकते।
ये ब्रिटिशर्स ने कहा पहले,
मतलब उनको एक पेट्रन चाहिए, उनको एक बाप चाहिए।
जी, और ये हमारी जो काले अंग्रेज हैं उन्होंने भी कहा, इसको माना कि नहीं कर सकते, इसलिए सरकार की जरूरत है। मतलब चर्च क्रिश्चियन मैनेज कर सकते हैं, उसका प्रबंधन कर सकते हैं, मस्जिद और जो है उन, उन, उनके जो दूसरे स्थल हैं मजहबी, उनका प्रबंधन मुसलमान कर सकते हैं। अलग अलग धर्मों के लोग, मजहब के लोग जो है अपने धार्मिक स्थलों का प्रबंधन कर सकते हैं, हिंदू नहीं कर सकते।
गुरुद्वारे भी एसजीपीसी करता है।
एसजीपीसी का
हाँ, बिल्कुल करती है। तो हजारों साल से जो जो उच्च कोटि का प्रबंधन का प्रमाण दे चुके हैं, ऐतिहासिक प्रमाण है, वो किसी कहीं खोजने जाने की जरूरत नहीं है। उनको कहा गया कि नहीं नहीं, सरकार चलाएगी तभी ये ठीक चलेगा, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। तो सरकार चलाएगी तो सबसे बड़ा उदाहरण, जैसे अभी आपने जो आंकड़े दिए तमिलनाडु के, मद्रास हाई कोर्ट का जजमेंट है।
हम्म।
सरकार से कहा है कि आप इस बात का पूरा ब्यौरा दीजिए कि कितनी जमीन है हिंदू एंडाउमेंट ट्रस्ट जो है उसके तहत और कितनी संपत्ति है। ऐसी ऐसी भी बातें आई हैं उसमें, उसी पिटीशन के दौरान कि उस जमीन का पता ही नहीं है, अब मालिक कौन है ये पता ही नहीं है, किसी ने बेच दिया, किसी ने कब्जा कर लिया।
तो ये स्थिति। और दूसरी बात, सरकार जो पैसा लेती है, जो दान के रूप में आता है, उसको खर्च अगर आप मंदिर पर करें, हिंदू समाज के लिए करें या शिक्षा स्वास्थ्य के लिए करें, सबके लिए करें, तो बात समझ में आती है। लेकिन उस वो खर्च किया जाता है किस पर? मस्जिद पर, चर्च पर।